सो है गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जयप्रकाश पावर वेंचर्स और साथ में डिस्कस करेंगे JP Associates. दोनों शेयरों के अंदर आज के दिन आपने देखा होगा अभी बिग फॉल बनते हुए नजर आया है। और हमारी कल की वीडियो में भी आपको बोला था कि स्टॉक के ऊपर जो है थोड़ा सेलिंग प्रेशर बढ़ रहा था, ठीक है। कल के दिन भी आपने देखा होगा, उससे ठीक फ्राइडे के दिन भी आपने देखा होगा सेलिंग प्रेशर स्टॉक्स के ऊपर था इन दोनों के ऊपर। तो यहाँ पर चार्ट के चार्ट से भी आप लोग देखोगे अभी जो शेयर है वो कंसल्टेशन जोन में थे, ठीक है। आज के दिन आप लोग देखो पाँच पाँच परसेंट के करीब दोनों शेयरों में बिग फॉल बनते हुए नजर आया है। और ये शेयर तो दस रुपये के नीचे में आ चुका है, साढ़े नौ के आसपास आ चुका है। और वहाँ पर आप लोग देखोगे भी जयप्रकाश एसोसिएट्स में भी। तो इन शेयरों में आज के दिन इतना बड़ा फॉल जो है वो क्यों हुआ आखिरकार, इस वीडियो में इस बात पर चर्चा करेंगे, साथ में डिस्कस करेंगे इसके कल के क्या कुछ मोमेंटम बन सकते हैं, चार्ट्स के ऊपर जानेंगे डिटेल में। तो सबसे पहले देख लेते हैं अभी JP Power के बारे में, ठीक है जी। जेपी एसोसिएट्स के सॉरी जयप्रकाश पावर वेंचर के नाम से भी जानते हो। तो JP Power के अंदर आप लोग देखोगे पाँच परसेंट के करीब गिरावट और नौ पचपन के भाव पे जो शेयर है वो क्लोजिंग देते नजर आया है। ऐसे में यहाँ पर वॉल्यूम की बात करें तो लगभग सत्ताईस करोड़ के आसपास स्टॉक में हाई वॉल्यूम भी हमें देखने को मिली है, तो काफ़ी अच्छी वॉल्यूम भी आई है। तो चलिए देख लेते हैं अभी इसके जो डाटा वगैरह है वो कैसा है और उसका कितना इम्पैक्ट हमें कल के दिन स्टॉक के ऊपर देखने को मिलेगा। साथ में R S I M F I की बात करें तो 65 एंड 60 के ऊपर यानी कि मिड रेंज में है। वहीं पी रेशो इसका थोड़ा हाई है भाई, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा हाई है, बारह सौ अस्सी के आसपास है। तो स्ट्रॉन्गली आप लोग देखोगे भी ओवर वैल्यूड स्टॉक को दर्शा रहा है, जबकि ये होना चाहिए था कहाँ पर छब्बीस तीस के आसपास या आप लोग पचास के आसपास भी तो भी चलेगा, लेकिन अभी तो बहुत ज़्यादा हाई पहुँचा हुआ बारह सौ के आसपास है। आप लोग देखोगे जब अडानी के जो शेयर थे वो दो सौ तीन सौ के पी पर ट्रेड करे थे, वो ही आप लोग इतने ज़्यादा ओवर वैल्यूड थे, जहाँ से आप लोग देखोगे हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई और ओवर वैल्यूड शेयरों को बताया गया पीई वहाँ पर आप लोग दो सौ ढाई सौ के चार सौ के आसपास था। तो उन शेयरों में इतना बड़ा फॉल होता है भाई, यहाँ पर आप लोग भी समझदार हो। तो चलिए देख लेते हैं अभी इसका डाटा वगैरह कैसा आया है और चार्ट्स के ऊपर क्या कुछ इसके मूवमेंट बन रहे हैं। और अब जो तेज़ी के माहौल बनेंगे वो है क्वार्टर टू के नंबर के बाद। तो क्वार्टर टू के नंबर अब आप लोग देखो अक्टूबर और नवंबर में देखने को मिलेंगे, अभी तक डेट वगैरह अनाउंस नहीं हुई है, जैसी डेट अनाउंस होगी वो भी आपके साथ जरूर साझा करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले इसका डाटा। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी जयप्रकाश पावर वेंचर के अंदर जो डाटा वगैरह हमें देखने को मिला वो कैसा है। दस रुपये पाँच पैसे प्रीवियस क्लोजिंग थी, ओपन दस रुपये के भाव में हुआ, वही इसका हाई है जहाँ पर ओपनिंग ली। उसके बाद जो शेयर है वो नीचे में नौ पैंतीस तक आया भाई, यानी कि छः परसेंट के करीब स्टॉक में गिरावट बनी। उसके बाद जो ऊपर गया स्टॉक वो आप लोग देखोगे नौ पचपन तक हमें जाते हुए नजर आए, नौ पचपन पर ही क्लोजिंग लेते नजर आए हैं। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर आप लोग देखोगे एक बाय ऑर्डर है साढ़े पाँच लाख क्वान्टिटी के आसपास का। डिलीवरी पोजीशन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप लोग देखोगे तैंतीस परसेंट के करीब डिलीवरी उठी है। डिलीवरी आप लोग देखोगे और दिन से ठीक उठते हुए नजर आई है, प्लस में बाय ऑर्डर है तो पॉजिटिव संकेत यहाँ से है। प्लस आप लोग देखोगे मार्केट से भी हमें पॉजिटिव सेंटीमेंट मिलते हुए नजर आए, पॉजिटिव संकेत मिलते हुए नजर आए हैं, क्योंकि मार्केट आप लोग देखोगे बिग फॉल बना मार्केट में भी, उसके बाद थोड़े बहुत मार्केट में रिकवरी आई है। और अब आप लोग देखो डाउ फ्यूचर, डाउ जो, जो, जो हमें डाउ फ्यूचर अच्छा पॉजिटिव देखने को मिल रहा है, नैस्डैक फ्यूचर आपको पॉजिटिव दिखाई दे रहा है और एशिया जो सॉरी यूरोपियन मार्केट है वो भी हमें पॉजिटिव दिखाई दे रही है। तो कल के दिन इंडियन मार्केट के भी ओपनिंग होने के चांसेस है पॉजिटिव में। तो चलिए देख लेते हैं अब इसका चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी JP Power को लेकर कल की वीडियो में भी आपको बताया था कि नौ पिचासी का लेवल अगर टूटा तो स्टॉक में फॉल बन सकता है। अभी पहला सपोर्ट था हमारा दस रुपये तीस पैसे, ब्रेक हुआ, नौ पिचासी का लेवल भी ब्रेक हुआ है। अभी के टाइम आप लोग देखोगे स्टॉक ने ट्रेंड लाइन को भी नीचे में काटा है, तो सारे के सारे नेगेटिव संकेत यहाँ पर बने हुए हैं। अगर आपकी होल्डिंग है, अगर ये शेयर फिर से नौ पिचासी के ऊपर में आए, स्टॉक में तेजी बने तो है स्टॉक में फिर से बाय करने का मौका। अदरवाइज आप लोग देखोगे स्टॉक में अभी के टाइम कोई भी माहौल नहीं है। स्टॉक आप लोग देखोगे बिल्कुल नेगेटिव संकेत दिखाई दे रहे हैं चार्ट्स की तरफ से भी, ठीक है। डाटा थोड़ा पॉजिटिव आया, अच्छी बात है। अगर मार्केट कल के दिन पॉजिटिव रहता है तो स्टॉक में रिकवरी आने के चांसेस है। नौ पचासी के ऊपर में आए तभी मौका है, अदरवाइज स्टॉक से अभी थोड़ा दूरी बनाए रखो भाई। क्वार्टर के नंबर आएंगे, ठीक है, उसके बाद उसका कैसा इंपैक्ट आएगा वो तो क्वार्टर रिजल्ट के बाद ही पता चलेगा। चलिए अब देख लेते हैं भाई जेपी एसोसिएट, नीचे में सपोर्ट अब, अब इसका जो नीचे में बना हुआ ना भाई वो आप लोग देखो तकरीबन आठ रुपये पचपन पैसे के आसपास का सपोर्ट अभी के टाइम, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पर बाय नहीं करना, फ्रेश एंट्री नहीं लेनी। फ्रेश एंट्री कब बनेगी? नौ पचासी के आसपास बनते हुए नजर आएगी। चलिए अब देख लेते हैं अभी हमारा सेकंड स्टॉक, वहाँ पर क्या कुछ मोमेंटम है। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी जयप्रकाश एसोसिएट से रिलेटेड जो डाटा वगैरह देखने को मिला है वो सब जानेंगे। सबसे पहले यहाँ पर आप लोग देखोगे तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट के करीब शेयर टूटा है और दो करोड़ सतासी लाख के करीब स्टॉक में वॉल्यूम आई है। तो इन शेयरों में जो फॉल बना अभी मार्केट का बहुत बड़ा रीजन है, मार्केट का बहुत बड़ा कारण है इस स्टॉक में गिरावट का, ठीक है। साथ में आप लोग देखोगे JP Power के अंदर भी तो मार्केट में बिग फॉल बना है, तो इसी वजह से इन शेयरों में गिरावट आई है। तो चलिए एक बार इसका भी चार्ट वगैरह देख लेते भी वहाँ पर क्या कुछ मूड माहौल है। सबसे पहले डाटा जानते हैं, डाटा कैसा है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे इंडियन मार्केट के अंदर क्रैश जरूर है, लेकिन रिकवरी लास्ट में जाकर अच्छी होते हुए नजर आए। देख सकते हो भी रिकवरी बनी है लास्ट में जाकर निफ्टी के अंदर भी और बैंक हमारे सेंसेक्स के अंदर भी। ऐसे में यूरोपियन मार्केट की बात करें तो यूरोप की मार्केट हमें पॉजिटिव दिखाई दे रही है अभी तक, ठीक है। तो लास्ट में देखेंगे कैसा इसका नतीजा रहेगा। फिर अगर बात करें डाउ फ्यूचर यानी कि जो नैस्डैक है, डाउ फ्यूचर है, ये हमें बिल्कुल पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। इनका इंपैक्ट अगर ये पॉजिटिव रहता है तो कल के दिन मार्केट भी हमारी गैप अप के साथ ओपनिंग लेगी और इन शेयरों में फिर से जो ना भी एक अच्छा खासा मोमेंटम बन सकता है। तो पॉजिटिव संकेत है अब तक तो, और बाकी देखो भाई जब ओपन होगी उसके बाद पता चलेगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अभी इसका डाटा चार्ट पर। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी जेपी एसोसिएट्स का जो डाटा वगैरह देखने को मिला है, प्रीवियस क्लोजिंग बारह पर ओपनिंग हुई ग्यारह पिचानवे हाई स्टॉक गया बारह तक, प्रीवियस क्लोजिंग तक गया ऊपर में, लेकिन फिर जो शेयर है वो नीचे में ग्यारह रुपये पंद्रह पैसे तक आया, ग्यारह पैंतीस के आसपास क्लोजिंग ली है। काफ़ी बिग फॉल स्टॉक में बनते हुए नजर आया। मार्केट प्राइस के ऊपर दो हज़ार पाँच सौ नौ क्वांटिटी का एक बाय ऑर्डर जरूर लगा है। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात करें तो छत्तीस परसेंट के करीब डिलीवरी ठीक ठाक उठते नजर आए अभी और दिन से तो ठीक है, लेकिन डिलीवरी अगर फोर्टी परसेंट से डाउन है तो थोड़ा भाई नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है स्टॉक, नेगेटिव नजरिया स्टॉक के ऊपर आता है। तो चलिए अब इसका चार्ट और देख लेते हैं भाई। तो यहाँ पर आप लोग देखो भाई साढ़े ग्यारह रुपये का सपोर्ट था, ब्रेक हो चुका है, ठीक है, नीचे में। तो यहाँ पर मैंने आपको बोला था कि अगर लेवल टूटे तो हमें जो ना भी यहाँ पर थोड़ा सा अपना विराम देना चाहिए, ठीक है। अगर फिर से स्टॉक ऊपर में आता है तो एक अच्छी बात है, अदरवाइज नीचे में सपोर्ट है नेक्स्ट दस रुपये पंद्रह पैसे, ठीक है। और ऊपर में रेजिस्टेंस की बात करें तो वैसे तो तेरह रुपये तेईस पैसे का, लेकिन अभी के टाइम जो बना है वो तकरीबन बारह रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास का। तो यहाँ पर फ्रेश बाइंग के कोई ऑप्शन नहीं बन रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर आप लोग रिस्की ट्रेडर हो तो भी साढ़े सॉरी दस रुपये पंद्रह पैसे का नीचे में सपोर्ट है नेक्स्ट, उसके लिए ट्राई कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। कल के दिन स्टॉक्स में रिकवरी आ सकती है अगर मार्केट में रिकवरी बनी तो। And thank you for watching the video.